तो नेक्स्ट हम बेखते हैं, caption caption means, आप जानते हैं, जितने भी डायलोग बॉकसे आप खोलते हैं, तो उनमें कमान बटन्स और लेबल्स वगएरे आते हैं, उनके उपर जो लिखा हुआता है, वो caption कहलाते हैं, जैसे आपने लिखा होगा कोई भी डायलोग बोक्स खुलता है तो इसमें OK लिखा हुआ होता है Cancel लिखा हुआ होता है तो ये OK और Cancel जो लिखे हुआ है ये Caption कहलाते हैं यहाँ पर Caption जो है हमारे Document में इसी प्रकार से Buttons के लिए प्रयूग में लिए जाते हैं इसके अतिरिक्त आपने अगर कोई Table इसके अंदर Insert कर रखी है या कोई आपने Figure इसके अंदर लिख रखा है या कोई Equation लिख रखी है तो उसके ऊपर Caption डालने के लिए इसका प्रयूग किया जाता है जैसे हमने कोई Table नहीं तो Automatically इसमें Number हम जब चूज करेंगे Caption को तो वहाँ पे Automatically Table के ऊपर या नीचे की और लिखावा जाएगा Table 1, Table 2, Equation लेंगे तो Equation 1, Equation 2 जिसके मदद से हम Go To के द्वारा जब भी चाहें तो उस जगे पे Direct जा सकते है इसी के लिए Caption का प्रयूग किया जाता है देखें हम Caption का प्रयूग कैसे करते है दिखिए मैं Insert में Caption पे हूँ और मैं Caption पे क्लिक करती हूँ तो यह देखिए आप यह Dialogue Box खुर के आपके समने आ रहा है यहाँ पे अभी Figure 1 लिखा हुआ है Caption में यहाँ पे मुझे से संबंदित मैटर लेना चाहिए फ्रेम हमारे पास है जिसके अंदर यहाँ लेबल आ रहा है जहाँ पे लिखा हुआ है कि आप Caption किस पे डालना चाहते है फिगर पे तो यह दी फिगर पे डालेंगे तो फिगर 1 आएगा और इसके लबा और भी हमारे पास है देखिए Equation और Table लेंगे तो वहाँ आप Equation 1, Equation 2 आता चला जाएगा देखिए आप Equation 1 हो गया है और यह टेबल लेंगे तो फिर Table A, Table B यह Table 1, Table 2 अगिर जो भी हम चाहेंगे यहाँ से हम फॉर्मेट चेंज कर सकने है यह अभी हमारे पास Disable है क्योंकि हमने कोई भी जो है मैटर से मतलब यह तो हम यहाँ पर Table लें या हम कोई Equation लें उसको Select करें या Number List लें तब उसको Select करें तब ही जाके यह अपने आप Enable हो जाएगा और यह जो है Position के लिए है कि जो आप Figure, जो आप Caption लिखना चाहते है वो Figure के ऊपर की तरफ आए या Figure के नीचे की तरफ आए मतलब Selected Item के ऊपर की तरफ आए या Selected Item के नीचे की तरफ आए वो यहाँ से हम चूज कर सकने है अभी हम करके देखेंगे इसको यहाँ से देखिए आप New Label द्वारा आप नया लेबल भी प्रयोंग में ले सकते हैं बना सकते हैं जैसे कि मैंने इसके अंदर पिक्चर का कोई वो नहीं है तो मैं चाहूँ तो यहाँ पर डाल सकती हूँ Madros Pictures मैं यहाँ पर लिख देखिए हूँ M-E-D-R-O Pros As Madros Pictures मैंने Madros Pick लिखा है और मैं OK पर क्लिख कर रही हूँ तब देखिए यहाँ पर यह एड हो चुका है और यहाँ पर अपना Madros Pick 1 आ गया है खुद बखुद यहाँ पर चेंट हो गया है यहाँ से यदि मैं चाहूँ तो इसको डिलीट कर सकती हूँ और यहाँ पर जासे आप देख रहे हैं यह नम्बरिंग 1 आ रही है तो मैं यहाँ पर यहाँ पर उस नम्बरिंग की सैटिंग को चेंज कर सकती हूँ देखिए आप मैं नम्बरिंग पर ख्लेक करने जा रहे हूँ देख सकते हाँ तो यह नमबर डालोग बॉक्स हमारा खुला है लेकिन Caption नम्बरिंग के साथ खुला है numbering की यहाँ पर format हम ले सकते हैं 1, 2, 3 है यहाँ मैं चाहूँ ABC या जो भी मैं लेना चाहूँ वो में ले सकती हूँ Roman style में भी ले सकती हूँ यह मैं यहाँ से जो भी चाहूँ ले सकती हूँ और इसके बाद यदि मैंने एगर कोई document के अंदर हमारे chapter numbers भी लिखे हूँ उनको भी शामिल करना चाहती हूँ numbering में तो वो ही सब मैं यहाँ से on कर सकती हूँ इसको हम पहले भी समझ चुके हैं और यहाँ on करके उनको भी लिया जा सकता है OKD मैंने कर दिया तो अगर मैंने उसके अंदर ले रखा है तो अटोमेटिकली उससाब से यहाँ चेंज होगा यहाँ देखे आप auto caption में जाके मैं देखती हूँ तो auto caption में यहाँ बने बनाए भाव सारे जो है software की जो list है यहाँ पर आ रही है checkboxes है यह कि यह set right है कि यदि इन में से कोई mail हूँ तो उन पे क्या caption लिखा हूँ आए वो मैं fix से set कर सकती हूँ जैसे यहाँ पर adobe acrobat document है adobe photoshop image है adobe table है bitmap image है calendar control है मैं किसी को भी एक को चूज करके और यदि मैं जाहूँ कि जब भी मैं इसको लूँ तो उस पर particular यही label लिखा हूँ आए तो वो मैं यहाँ पर set कर सकती हूँ यहाँ वोई बने बनाई है और यदि मुझे नया लेना है तो मैं यहाँ से वोई ले सकती हूँ तो जब भी मैं इस वाले को bitmap image को लूँगी जैसे मैंने कहा bitmap image जब भी मैं लूख उ तो वहाँ पलूँ तो यहाँ पर BMP image लिखा हुआ है तो मैंने यहाँ पर BMP image लिखके रोके कर दिया है तो जब भी अब मैं bitmap image को यानि pen brush की किसी भी picture को यहाँ पर insert करूँगी copy paste करूँगी या insert करूँगी तो आप देखेंगे कि उसके उपर BMP image caption जो है लिखा हुआ आएगा लेना हुझे पड़ेगा लेकिन लिखा हुआ यहाँ से BMP image आ सकता है हम उसमें से select करें तो और यहाँ पर बोई numbering आ गया है आपके सामने यहाँ पर फिर यह आप लेख सकते position जो है हमारा enable हो गया है कि below item या above item चूस करेंगे तो जो भी item हमने select कर लखा है इसके उपर की तरफ हमारी numbering आएगी और caption आएगा और below item ले रखा है तो उसके नीचे की तरफ हमारा caption आएगा इस पर कार से यह हमने देखा caption को डालना देखे है मैं इहां पर इसको normal view मैं करती हूं स्वरे नॉर्मल व्यूत ही है मेरा मैं इक mat के लिए यहां पर table डाल देती हूं insert menu में sorry table में जाके मैं इहां पर regない jour कर रही हूं यह रिखिया और मैंने यहाँ पे एक टैबिल बना दी है और इसके अंदर मैंने दो कॉलम बना दिये हैं अब दिखिए मैं इस टैबिल के उपर जो है कुछ लिखना जाती हूँ तो यह टैबिल मुझे सलेक्ट रखनी है और इस पे मैं इंसर्ट पे जा रही हूँ आप देखेंगे कैप्शन पे में जा रही हूँ तो यह यहाँ पे देखिए फुद बखुद टैबिल ए आ रहा है चाहें तो हम यहाँ से इसकी नंबरिंग टैबिल ए की जगे चेंज कर सक क्ल अब आ न Breakfast लाक इसन तो बखुदा नेक्ट थाधिand a-b以- vaya है नि यहाँ पे रोमान कंक्हा में ले और इना चाहूं चाहाँ そんな रोमान संधा ले ली है यह caption table 1 इस प्रकार से जितनी भी table में लेती जाओंगी उन पे यह automatically numbering अबली होती चाज़े जाएगी table 1, table 2, 1 नहीं है यह capital I है, Roman Sankhya वाल आई है जितनी भी tables में बनाऊंगी जब भी उन पे insert करूंगी तो यह I के बाद 2 आजाएगा Roman Sankhya वाला 2 और फिर 3 फिर 4 इस प्रकार से वो numbering automatically होती चली जाएगी तो यह हमने देखा caption insert करना